How to enable and use call recording feature in iOS 16, iPhone 7, 7 Plus, 8, 8 Plus और iPhone 10। यदि आपके पास iPhone 6 जैसे मॉडल हैं तो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप एक्चुअल में Call Recording यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बहुत ही ज़्यादा रिक्वायर्ड है। Welcome back to new video. I hope आप सभी बढ़िया होंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास यहाँ पे इतने सारे आईफोन हैं, जो कि एक iPhone 8 plus है और iPhone 10 है, और साथ के साथ मेरे पास iPhone 13 भी है, और जिससे वीडियो शूट कर रहा हूँ वो iPhone 14 Pro Max है। अब देखो यहाँ पे जो बड़े मॉडल्स हैं, जैसा कि आपको आप पता ही है iPhone 11 से लेकर अबव सीरीज़ में Call Recording आप ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। बट अगर मैं बात करूँ ये मॉडल जो उसकी आप देख पा रहे हैं मेरे पास ये अवेलेबल हैं, तो इनमें कैसे मैं यूज़ करूँगा। और यहाँ पे मेरे पास iPhone 13 भी है, तो ये तो खैर इसमें मुझे पता चल ही गया है कैसे यूज़ करना है। आज मैं बात करूँगा इन आईफोन्स में आपने कैसे करना है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार वॉच कर रहे हो guys, do let me know in the comment box. Channel को सब्सक्राइब करो, साथ के साथ हिट कर दो बेल आइकन को, ताकि हम आईफोन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं सॉल्व करने के लिए वीडियो डालते हैं तो आपके पास वीडियोस का नोटिफिकेशन यार डेफिनेटली आना चाहिए, राइट गाइस। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास ये iPhone 13 मॉडल है, ठीक है। तो अगर आप सबसे पहले यहाँ पे रिक्वायर्ड इसकी अपडेट की बात करेंगे तो आपके पास मिनिमम जो है iOS 18 होना चाहिए। बट जिन आईफोन्स में जैसा कि इनमें ये 18 सपोर्ट नहीं करते हैं, राइट, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस, ये सबसे पहले फीचर जो है Call Recording का एप्पल ने iPhone 15 सीरीज़ में दिया था। बट आई थिंक ये एक वीक हुआ है कि अब एप्पल ने एक अपडेट दिया है नया, जो कि है iOS 18.1। उस अपडेट में क्या है कि उसको करने के बाद आपके सभी आईफोन्स, ऑलमोस्ट सभी तो नहीं कहूँगा, iPhone 11 से लेकर 11, 12, 13, 14, 15 और 16 में ऑफकोर्स उसमें हो गई, तो ये आईफोन्स भी सपोर्ट करके Call Recording को। तो ये सबसे बढ़िया बात है कि भाई इन आईफोन्स में भी Call Recording हो जाती है, जैसा कि ये वाले आईफोन में भी हो जाएगी। बट यहाँ पे मैंने इसको अपडेट नहीं किया हुआ है iOS 18.1 में, क्योंकि मैं स्टेबल वर्जन यूज़ करता हूँ और ये 14 से यूज़ कर रहा हूँ वीडियो, और 14 प्रो मैक्स से रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो, इसमें मैंने इसको इंस्टॉल किया हुआ है, इसमें मुझे Call Recording मिल गई है, ठीक है। पहले था सिर्फ और सिर्फ iPhone 15 Pro and Pro series के लिए ही था, ठीक है, प्रो मैक्स वगैरह जो भी थी। आप सभी आईफोन्स में कर सकते हो iPhone 11 से लेकर, बट iPhone 11 से बिलो कौन से आईफोन है ये देखो, यहाँ पे iPhone 10 मॉडल है, जो कि कितना प्यारा फ़ोन है। अभी तक मैं इसको यूज़ करता हूँ और कहीं भी, भी इसको मैं देता नहीं हूँ कि भाई कोई ले ले, नहीं, मैं इसको अभी भी रखता हूँ, मुझे बहुत ही सही लगता है, इतना प्यारा और हैंडी फ़ोन है ना। इसको अगर आप ग्रिप करते हैं लगता है कि यार कोई आईफोन पकड़ा हुआ। अगर आप iPhone 14 प्रो जैसे आईफोन को हाथ में ग्रिप करते हैं तो लगता है यार वो पता नहीं क्या ही इतना बड़ा फ़ोन, बट ये आप बहुत ही प्रीमियम लुक प्रोवाइड करते हैं आपको। और ये iPhone 8 plus है, ठीक है। इन जैसा कि आपको पता है कि इन आईफोन के अंदर अभी भी सपोर्ट करता है iOS 16 और अभी भी अपडेट आते रहते हैं, सिक्योरिटी अपडेट्स। अब देखो यहाँ पे मैं आपको रीज़न बताता हूँ ये अपडेट आपके आईफोन्स में क्यों नहीं है, क्योंकि भाई देखो कंपैटिबल तो डिवाइस है नहीं। आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो है कि आप इन आईफोन में, जैसे कि मैं आपको लेके जाता हूँ ऐप स्टोर पे जाओ और यहाँ पे जाने के बाद आपको बहुत ही काम की चीज़ बता रहा हूँ, आप सभी यहाँ पे कंटिन्यू कर देता हूँ और यहाँ पे लिखो कॉल रिकॉर्डर, ठीक है, Call Recording लिखो जो भी। तो आपको ना गाइस यहाँ पे मैं पहले एप्लीकेशन यूज़ करता था जो कि है यहाँ पे ये एप्लीकेशन जो उसकी आप रेटिंग देख सकते हैं, और सेकंड एप्लीकेशन है ये। आप इन ऐप्स का इस्तेमाल करके, बट आई थिंक ये जो है थोड़ी सी पेड हो सकती हैं, बट आप इसको ट्राई करें और मे बी नहीं भी हो सकती हैं, तो ये एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं एज ए Call Recording के लिए, बहुत ही सही है।
और अगर आपको ये ऐप्स नहीं यूज़ करनी है तो मैं तो प्रेफर करूँगा गाइस आईफोन 11 से Call Recording आपको मिल रही है। जस्ट कुछ भी नहीं करना, अगर आपके पास ये आईफोन्स के मॉडल हैं iPhone 8 प्लस या फिर आईफोन 10 जैसे, जस्ट इनको आप सेल कर सकते हैं OLX वगैरह पे और दो या चार हज़ार रुपये डालकर आप आईफोन 11 की तरफ शिफ्ट कर जाओ गाइस। वाकई में बहुत ही बिंदास है। अभी भी iOS 18 के सपोर्टेड हैं ये आईफोन, आईफोन 11 की बात कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास बजट कम है, दो चार हज़ार रुपये ऐड करो और इनको निकाल दो, इनको सेल कर दो OLX वगैरह पे कहीं पे डील हो रही अच्छी, और उस आईफोन पे शिफ्ट कर जाओ आईफोन 11 मिनिमम, उसमें आपको Call Recording मिल जाएगा। सबसे बेस्ट है भाई, क्योंकि इस समय सेल वगैरह भी है, ऑफर भी डाउन है, तो आप जा सकते हैं और आप इन आईफोन्स की तरफ शिफ्ट कर जाएं आईफोन 11 की तरफ, अगर आपके पास ये आईफोन्स हैं, क्योंकि ये ना ही यूपीआई सपोर्ट करते हैं आप और ना ही आपको पता है कुछ बैंकिंग ऐप्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं तो कहूँगा भाई आप शिफ्ट करो, आप 11 की तरफ जाओ, वो बहुत सही रहेगा। अदरवाइज़ आप ऐप्स का यूज़ कर सकते हैं एज ए Call Recording. बाकी मैंने आपको गाइड कर दिया है, आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.